एकाच्छी विरत करने के पीछी का विज्यान एकाच्छी विरत के पीछी का विज्यान इस बीच आधुनिक विज्यान के अनुसार यह ग्यात है कि हमारे घ्रह पर हवा का दबाव अमावश्या और पुर्णिमा दोनों दिन अत्यदिक सीमा तक भिन्न होता है ये सूरिय चंद्रमा और पिर्थ्वी के कक्षिय पत्सयोजन के कारण है इसे अमावश्या और पुर्णीमा के दिनों में जवारिय तरंगों की प्रिकर्ति में प्रिवर्तन से देखा जा सकता है लहरे बहुत उची और खुर्दरी होती है लेकिन अगले दिन से लहरे शान्त हो जाती है जो इस बात का संकेत है कि दबाव भी कम हो गया है जवारिय तरंगों को जवार भाटा भी कहते हैं और अंग्रेजी में टाइड कहते हैं अब इस तथे के आधार पर एक आची वृत का महत्तव दो परकार से बताया जा सकता है पहला विज्ञान के अनुसार आज हम जो भोजन करते हैं उसे मस्तिश्क पहुचने में लगभग 3-4 दिन का समय लगता है अब यदि हम एक आची के दिन वरत रखेंगे और हलका खाएंगे तो वह भोजन अमावश्या पूर्णीमा के दिन तद नुरूप मस्तिश्क तक पहुचेगा इन दोनों दिनों में पृत्वी का दबाव अपने अधिक्तम स्तर पर होता है जिससे हर चीज में असंतुलन पैदा होता है जिसमें विचार प्रक्रिया भी शामिल है इसलिए यदि मस्तिश्क को कम से कम इनपुट दिया जाता है तो उच दबाव के असंतुलन के कारण मस्तिश्क के किसी भी तरह की गतिविदी में लिप्थ होने के संभावना भी नियूंतम हो जाती है दूसरा एकाची वृत की व्यख्या यह है कि चंद्र चक्र के किसी भी अन्य दिन की तुलना में एकाची के दिनों में वायूमंडलिय दबाव सबसे कम होता है इस प्रकार यह उप्षवास करने और अंत्रपरणाली को साफ करने का सबसे अच्छा समय है यदि हम किसी अन्य दिन उप्वास करते हैं तो उच्छ दबाव, तनाव हमारे सिस्टम को नुकसान तो उचा सकता है इस प्रकार यह सला दी जाती है कि एकाची का वृत करने के ठीक अगले दिन द्वाची को हम जल्दी उठकर यथा शिग्र भोजन कर लें उप्रोक्त दोनों सिधानतों के अनुसार एकाची के दिनों में उप्वास के अभ्यास का एक मजबूत व्यज्यानिक आधार है वृत रखने वाले लोगों को सभी प्रकार के अनाच से दूर रहने और नट्स दूद फलादी का हलका आहार लेने के लिए कहा जाता है उप्वास वरिस्था को विश्राम देता है अहार में थोड़ा अधिक खाने या अंधा दून होने के कारण शारिरिक परनाली पर अत्यदिक काम हो सकता है इस प्रकार एकाची का व्रत तंत्र को पकड़ने का मोका देता है हम जानते हैं कि पाचन तंत्र रक्त प्री संचरण को पाचन अंगो की और खीचता है इसलिए भोजन करने के बाद सिर में रक्त संचार कम हो जाता है इसलिए हमें नीद आने लगती है इस प्रकार एकाच्छी का पलन हमें अधिक स्तर्क, तेज, केंद्रित और अधिक जागुरुक रखते हुए हमारे मस्तिश्क और दिमाग को रिचार्ज करने में मदद करता है। और गुर्दे और यकृत के कामकाज में सुधार करता है। यह अश्री जनक है कि प्राचीन वैदिक भारतियों ने खुद को फिट और किसी भी नकारात्मक रुभाव से मुक्त रखने के लिए इस पदत्ती को कैसे बनाया। धन्यवाद। यदि आपको मेरी जानकारी झाल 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 झाल